महताब और रागिप ये तीनों अरिष्ट कर लिए गए हैं ये पाकिस्तान को जासूसी किया करते थे यानि पाकिस्तान को खबर दिया करते थे भारत की पाकिस्तान को सूचना देने वाले ये तीनों अरिष्ट कर लिए गए हर्याडा के हिसार में तीन जासूस गिरफतार किय पाकिस्तानी सेना को मुगबिरी किया करते थे यानि उनको जानकारी यहां की दिया करते थे वाटसेब से पाकिस्तान को सूचना भेजते थे निर्माडा धीन चावनी की वीडियो क्लिप यह भेजते थे सेना की जाच एजन्सियों के गरफ्तारी हुई है वाटसेब से यह पा पाकिस्तानी सेना को सूचना दिया करते थे यानि यहां के सेना के मुमेंट के बारे में जानकारी यह पाकिस्तान सैनिकों को दिया करते थे वाटसेप के जरीए कॉल के जरीए या फिर वीडियो कॉल के जरीए यह जानकारी हुई है और इन तीनों को ही गरफतार किया गया है ये तीनों के परिवार वाले हैं जो दुखी हैं लेकिन दुखी होने से पहले इनको अपने बेटों को समझाना चाहिए था बताना चाहिए था ये तीनों वही हैं जो पाकिस्तानी के लिए मुक्बिरी किया करते थे तीनों जासूस जो भारत में रहते थे भारत के नागरिक थे लेकिन सोच इनकी पाकिस्तानी थी ये पाकिस्तान की मदद किया करते थे और रवी सुलानिया इस वक्त लाइब हमारे साथ जुड़े है रवी तीन को गरफतार किया गया है इन पर क्या क्या आरोप लगा गया है प्रावल देखे ये जो है तीनों लोग जो है शामली एक सामली जनपक का निवास ये दो मुझा फना करके ये तीनों जो है जासुसी करते थे पाकिस्तान की जो सेना है। वहां की वीडियो क्लिप बना करके सेना के हरियाना के हिसार से गरफतार कर लिया गया है तीनों को ही ये जानकारी मिली है यानि ये भारत में रहकर पाकिस्तान के लिए काम कर रहे थे भारत में रहकर इने पाकिस्तान पसंद था और अपनी देश की सेना के साथ ये गदारी कर रहे थे जासूस खालिद और महताब और रागिब इन तीनों को गरफतार किया गया है इन तीनों पर ये आरोप है कि ये भारत में रहकर पाकिस्तान को जानकारी मोहया कराय करते थे